कहते हैं प्रधानमंत्री जी हार से हताश निराश होके कि मुझे गुस्सा आया तो सात पीढ़ियों की पोल खोल दूंगा। यहाँ कितनी पीढ़ियां हैं, यहाँ कितनी पीढ़ियां हैं, इन पीढ़ियों की पोल देश खोल रहा है और आप चुप हैं, धमकाते हैं कि अगर आपके खिलाफ बोला तो आप सात पीढ़ियों की जो है वो पोल खोल कर रख देंगे। मास रेपिस्ट को हिंदुस्तान से भागने देंगे, ये है मोदी की गारंटी। प्रधानमंत्री जी अगर आप अपराधियों के साथ यूं ही खड़े रहेंगे तो कभी न्याय नहीं मिलेगा। इकतीस तारीख की रात को बेंगलोर के एयरपोर्ट से कुछ इसी तरह महिला पुलिस एसआईटी टीम गठित ने कुछ इसी तरह Prajwal Revanna को एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया है। ये महिला सशक्तिकरण की एक तरफ अगर आप हमारी बेटियों को इस तरीके से अगर करेंगे तो पासा पलटा है। आप सभी पत्रकार साथियों को मेरा नमस्कार। आज देश में अंतिम और सातवें चरण का इस समय मतदान आठ राज्यों और सत्तावन के करीब सीटों पर चल रहा है। इसी के साथ एक बड़ी घटना और जानकारी हमारे बीच में आई है कि कर्नाटक के हासन से सांसद Prajwal Revanna को कर्नाटक सरकार द्वारा गठित एसआईटी द्वारा जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है और ये काम एसआईटी द्वारा गठित महिला पुलिस की एक टोली, एक टीम ने किया है। हम उसके लिए कर्नाटक सरकार को बधाई देते हैं। दुख की बात है कि प्रधानमंत्री जी बेटी बचाओ का नारा देते रहे, लेकिन अपनी कुर्सी बचाने के तहत सात चरण का चुनाव आज मतदान हो रहा है, लेकिन Prajwal Revanna मास रेपिस्ट पर अपनी चुप्पी अभी तक उन्होंने नहीं तोड़ी। ये दिखाता है कि प्रधानमंत्री जी को बेटियों की, उनको न्याय दिलाने की कतई भी चिंता नहीं, मात्र अपनी कुर्सी बचाने की चिंता रही। मैं आपको लेटर दिखा रही हूं। कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया जी ने एक मई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को पत्र लिखा, एक मई को, कि Prajwal Revanna देश छोड़कर भाग गया है। ये कैसे हुआ? हम चाहते हैं कि कर्नाटक सरकार की मदद की जाए और Prajwal Revanna के मामले को जर्मनी सरकार से केंद्र सरकार बात करके वापस लाने की बात कहे। लेकिन जब एक मई से कोई भी रिएक्शन या जवाब मुख्यमंत्री के पत्र का प्रधानमंत्री जी द्वारा नहीं आया, समझ सकते हैं चुनाव की व्यस्तता है और आपको इस मामले पर आपकी चुप्पी भारी पड़ सकती है। बाईस मई को 21 दिन के बाद कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया जी ने दोबारा एक पत्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को लिखा 21 दिन के बाद कि आपके तरफ से किसी तरह का कोई सहयोग, मदद या हमने जो आपसे मांग की उस पत्र का कोई भी जवाब नहीं आ रहा है। ये दिखाता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की कितनी गंभीरता इस मामले को लेकर थी, ये साफ दिखता रहा। श्री राहुल गांधी जी का 2 मई को किया गया इस ट्वीट, जो रेवन्ना ने किया वो सेक्स स्कैंडल नहीं, मास रेप है। कर्नाटक में स्टेज से प्रधानमंत्री उस मास रेपिस्ट का समर्थन कर रहे थे जी, उसके लिए वोट मांग रहे थे। इसकी तस्वीरें मैं दोबारा से जग जाहिर करूंगी। नरेंद्र मोदी, अमित शाह और बीजेपी के हर नेता को इस पाप के लिए देश की हर महिला से हाथ जोड़, सर झुका माफी मांगनी चाहिए। ये मांग श्री राहुल गांधी जी की नहीं, ये मांग आधी आबादी की थी जिसे आवाज देने का काम श्री राहुल गांधी जी ने किया। मास रेपिस्ट को हिंदुस्तान से भागने देंगे, ये है मोदी की गारंटी। 4 मई को दोबारा राहुल गांधी जी लिखते हैं, कर्नाटक में भाजपा समर्थित हैवान ने सैकड़ों महिलाओं और उनके परिवारों को ऐसा मानसिक आघात दिया है कि सोचकर भी आत्मा जो है वो सहर उठती है। मैं आपकी पीड़ा और वेदना को समझता हूं और भयंकर अत्याचार के खिलाफ न्याय की लड़ाई में आपके साथ खड़ा हूं। ये राहुल गांधी जी पीड़िताओं से कह रहे हैं, लेकिन प्रधानमंत्री जी ने एक शब्द नहीं कहा कि वो इन सबके साथ न्याय करेंगे। चुनावी शोर के बीच आपके साहस और संघर्ष को हम दबने नहीं देंगे। कि 7 चरण का चुनाव है, शोर शराबा है, मीडिया इस मामले को नहीं दिखाया, लेकिन भारतीय राष्ट्रीय महिला कांग्रेस ने अपने शीर्ष नेतृत्व के कहने पर पूरे देश में आंदोलन किया। प्रधानमंत्री जी जहां जहां गए उनके पीछा किया, काले झंडे दिखाए, उन्हें मजबूर किया अपनी चुप्पी तोड़े। पर दुख और चिंता की बात है कि 7वें चरण के मतदान तक प्रधानमंत्री जी अपनी चुप्पी नहीं तोड़ते। राहुल गांधी जी तक ने पीड़िताओं को न्याय दिलाने के लिए लिखा है कि मैंने कर्नाटक के मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर उस हैवान के लिए कड़ी से कड़ी सजा सुनिश्चित करने और पीड़ित परिवारों को हर संभव सहायता मुहैया करवाने का आग्रह किया है, जिसे स्वीकार भी कर लिया गया और जो नतीजे के तौर पर आपके हमारे सबके सामने है। मैं हर पीड़िता और उसके परिवार को विश्वास दिलाता हूं, आज आपका संघर्ष कल एक ऐसा देश बनाएगा जहां किसी महिला के सम्मान से खिलवाड़ करने की सोच पर भी Prajwal Revanna जैसे मास रेपिस्ट हैवानों की रूह कांप जाएगी। ये सोच सत्ता में आने के बाद कांग्रेस के एक नेता की है कि बख्शे नहीं जाएंगे। 4 मई को कर्नाटक में महिलाओं के साथ हुई अपराध पर भी नरेंद्र मोदी ने हमेशा की तरह शर्मनाक चुप्पी साधी हुई है, जो अभी तक जारी है, सातवें चरण तक। प्रधानमंत्री को जवाब देना होगा। सब कुछ, ये बहुत महत्वपूर्ण है, सब कुछ जानकर भी सिर्फ वोटों के लिए उन्होंने सैकड़ों बेटियों का शोषण करने वाले हैवान का प्रचार क्यों किया? ये सबसे बड़ा सवाल उठता है कि क्या प्रधानमंत्री जी मजबूरी थी? ये पोस्टर जग जाहिर है जो राहुल गांधी जी सवाल उठा रहे हैं। ये है Prajwal Revanna, बीच में पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवेगौड़ा जी और उसी मंच पर Prajwal Revanna के लिए कर्नाटक की हासन लोकसभा सीट पर वोट मांगते हुए नीले कोट में दिख रहे हैं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। आप इंकार नहीं कर सकते कि आप Prajwal Revanna या उसके द्वारा किए गए कांड को नहीं जानते थे। ये पोस्टर देखिए, इसमें भी कहते हैं प्रधानमंत्री जी हार से हताश निराश होके कि मेरा, मुझे गुस्सा आया तो सात पीढ़ियों की पोल खोल दूंगा। यहां कितनी पीढ़ियां हैं, यहां कितनी पीढ़ियां हैं? पहली पीढ़ी एच डी देवेगौड़ा जी, दूसरी पीढ़ी उनके बेटे मुख्यमंत्री जो रहे, तीसरी पीढ़ी है एक दो तीन, ये पिता है एच डी, एच डी रेवन्ना, किसके? मास रेपिस्ट Prajwal Revanna के पिता हैं। ये पीढ़ियां हैं, इन पीढ़ियों की पोल देश खोल रहा है और आप चुप हैं, धमकाते हैं कि अगर आपके खिलाफ बोला तो आप सात पीढ़ियों की जो है वो पोल खोल कर रख देंगे। ये राहुल गांधी जी, सिद्धारमैया जी का पत्र प्रधानमंत्री जी तक पहुंचा नहीं पहुंचा, पर राहुल गांधी जी ने दोबारा से सिद्धारमैया जी द्वारा लिखे गए पत्र और किए गए ट्वीट प्रधानमंत्री मोदी जी को टैग करते हुए फिर लिखा, एक मास रेपिस्ट को आप क्यों बचा रहे हैं प्रधानमंत्री जी, ऐसी भी क्या मजबूरी है आपकी? ये सवाल आज भी खड़ा हुआ है कि क्या मजबूरी है कि आप Prajwal Revanna प्रकरण पर पूरी तरह अभी तक खामोश हैं। प्रियंका गांधी जी ने भी उनतीस अप्रैल को ट्वीट किया है और साफ कहा है, जिस नेता के कंधे पर हाथ रखकर हाथ रखकर पीएम फोटो खिंचवाते हैं, जिस नेता का चुनाव प्रचार करने दस दिन पहले पीएम स्वयं जाते हैं, मंच पर उसकी प्रशंसा करते हैं, आज कर्नाटक का वह नेता देश से फरार है। उसके जघन्य अपराधों के बारे में सुनकर ही दिल दहल जाता है। ये प्रियंका गांधी जी लिख रही हैं। सैकड़ों महिलाओं का जीवन जिसने तहस नहस कर डाला, मोदी जी क्या अब भी आप चुप रहेंगे?
26 अप्रैल को दूसरे चरण में मतदान हुआ है कर्नाटक की हासन सीट पर। 26 अप्रैल, पूरा मई का महीना निकल गया, प्रधानमंत्री जी की चुप्पी नहीं टूटी। लगातार पूरा देश, कर्नाटक के लोग, सैकड़ों लोग, सिविल सोसाइटी वाले सड़कों पर आए, आंदोलन किया, लेकिन दुख और दुर्भाग्य की बात है कि कहीं पे भी राष्ट्रीय मीडिया ने इसे नहीं उठाया है। ये एक पोस्टर, एक कार्टूनिस्ट है सतीश आचार्य जी, सच्चाई बयान करता है। अभी तक इसकी जगह Prajwal Revanna, एच डी रेवन्ना, उनके पिता पूर्व विधायक, मंत्री और सांसद था, और इस जगह पर हमारी कर्नाटक की 1000 के करीब बताया जाता है, एसआईटी की जांच चल रही है, 1000 बेटियां, 3000 उनके साथ दुष्कर्म, यौन उत्पीड़न, जबरन बलात्कार करते हुए उनके कपड़े कुछ यूं ही खींचते हुए के वीडियो 3000 के करीब कर्नाटक में वायरल किए गए। लेकिन तस्वीर पलट गई है। एक महीने के अंदर कर्नाटक सरकार द्वारा गठित एसआईटी ने 31 तारीख की रात को बेंगलोर के एयरपोर्ट से कुछ इसी तरह महिला पुलिस एसआईटी टीम गठित ने कुछ इसी तरह Prajwal Revanna को एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया है। ये महिला सशक्तिकरण की एक तरफ अगर आप हमारी बेटियों को इस तरीके से अगर करेंगे तो पासा पलटा है कि हालात यहां तक अब न्याय मिले ये हम सुनिश्चित करेंगे, क्योंकि सरकार अब हमारी है। हम वायदा कर रहे हैं, अपने वचन को दोबारा दोहरा रहे हैं, और मैं एक बार फिर से कर्नाटका के मुख्यमंत्री से निवेदन करती हूं कि इस मामले को सबके सामने आए हुए एक महीने से अधिक समय हो गया है और अब मास रेपिस्ट Prajwal Revanna एसआईटी की गिरफ्त में है। हम मांग करते हैं कि special court, fast track court का गठन करके 3 महीनों के अंदर, कम नहीं है, हम मानते हैं बहुत दबाव कर्नाटक की सरकार के ऊपर इस तरीके से एसआईटी पे कि सारे सबूत नष्ट कर दिए गए हैं। Prajwal Revanna की माताजी को भी एसआईटी ने नोटिस देकर पूछताछ में सहयोग और मदद करने को कहा है, क्योंकि ये सारा कर्मकांड पिता और बेटा कर रहे थे, 5 साल तक करते रहे, ऐसा नहीं है। Prajwal Revanna के पूर्व ड्राइवर ने इस बात को अपने वीडियो के माध्यम से भी जारी किया है कि उसके ड्राइवर के पास इस तरह की सारी सूचना, जानकारी और उसके मोबाइल से कलेक्ट की गई सारी इस तरह की वीडियो उनके ड्राइवर ने भाजपा नेता हासन से जो है देवराज गौड़ा को सौंप दी थी। और देवराज गौड़ा बार-बार अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहते रहे कि प्रधानमंत्री जी, गृह मंत्री जी, नड्डा जी, सबको उन्होंने इन जो पेन ड्राइव में सीडी सबूत दे दिए थे, तब तक Prajwal Revanna को समर्थन दें या उसके प्रचार में आने का फैसला नहीं हुआ था। लेकिन दुख और दुर्भाग्य की बात है कि Prajwal Revanna के पूर्व ड्राइवर, जिनका नाम कार्तिक बताया जाता है, उन्होंने पेन ड्राइव में ये सारे कर्मकांड जो हैं देवराज गौड़ा के माध्यम से, जो भाजपा के नेता हैं, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और भाजपा नेताओं तक पहुंचा दिए। लेकिन उसके बावजूद भी फैसला लिया जाता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा कि वो बिल्कुल Prajwal Revanna को टिकट देने का समर्थन ही नहीं करते, उसके चुनावी प्रचार प्रसार में भी शामिल होकर उसके लिए वोट मांगकर ये कहते हैं कि Prajwal Revanna को दिया गया एक एक वोट प्रधानमंत्री मोदी जी को निजी तौर पर भी ताकत देने का काम करेगा। कर्नाटका हाईकोर्ट द्वारा Prajwal Revanna की प्री बेल रद्द किए जाने से भी इस मामले को ताकत मिली है कि एसआईटी बिना समय गवाए उसके लैंड करते ही भारत और कर्नाटका की धरती बेंगलोर पर पहुंचते ही बिना समय गवाए उन्हें अरेस्ट कर लेती है। लेकिन आज मैं एक बार फिर कहूंगी, सबूतों के साथ छेड़खानी, गवाहों को डराना धमकाना, ये सब की संभावना पूरी तरह से बनी हुई है। इसलिए हम एक बार फिर से मांग करते हैं देश के प्रधानमंत्री से, उन हजारों बेटियों को विश्वास दिलाइए अपनी चुप्पी तोड़कर कि किसी तरह का भी सबूतों से या किसी भी तरह का सपोर्ट, समर्थन Prajwal Revanna को इस पूरे मामले में कहीं से भी किसी भी तरह का नहीं मिलेगा और बेटियों के साथ न्याय होगा, ये हम मांग करते हैं। क्यों? क्योंकि मध्य प्रदेश के सागर में एक नाबालिग दलित बेटी के साथ बलात्कार होता है। बेटी इस बात को कहते हुए और उन सभी भाजपा नेताओं के नाम लेते हुए वीडियो बेटी का, जो अब हमारे बीच में नहीं है, उसका सबके पास है। बेटी के साथ जघन्य अपराध करने वाले सागर मध्य प्रदेश में भाजपा के नेता हैं, नाम सब जानते हैं। सबसे पहले पीड़ित के भाई को मौत के घाट उतारा जाता है। पीड़िता भाई के शव पर विलाप कर रही है, रो रही है, न्याय मांग रही है, अंतिम संस्कार पर जाती है तो अब भी वो अपनी अपनी एक वीडियो के माध्यम से अपराधियों के नाम लेती है। चाचा को लगातार थाने में बुला बुलाकर दबाव बनाया जाता है कि मामला वापस ले लिया जाए। उसके बाद पता लगता है कि चाचा की भी हत्या कर दी गई है। चाचा का शव एम्बुलेंस में अस्पताल से घर लाते लाते खबर आती है कि नाबालिग बलात्कार, सामूहिक बलात्कार की पीड़ित बेटी की एंबुलेंस से गिरकर मौत हो गई है। भाई, चाचा, पीड़िता की मौत हो जाती है एंबुलेंस से गिरकर। ये डबल इंजन की भाजपा की सरकार मध्य प्रदेश के सागर का मामला है, इसलिए हमें चिंता है कि प्रधानमंत्री जी अगर आप अपराधियों के साथ यूँ ही खड़े रहेंगे तो कभी न्याय नहीं मिलेगा। आज की हेडलाइन है राजस्थान की अखबारों में, सरकार है, आपको पता है पूरा राजस्थान का चुनाव प्रधानमंत्री जी ने महिलाओं की सुरक्षा के मुद्दे पर लड़ा कि हर राजस्थान में महिलाओं पर अपराध है, न्याय नहीं है। प्रधानमंत्री जी आपके राजस्थान के विधानसभा के चुनाव में और इन चुनावों में आपने जो भाषण दिए बेटियों की सुरक्षा पे, वो दोबारा से लोग उठा रहे हैं, क्योंकि सच्चाई है कि मात्र राजस्थान में आपकी डबल इंजन की सरकार बनने के बाद पिछले पांच महीनों में बारह हजार, पांच महीनों में बारह हजार महिलाओं के साथ दुष्कर्म, यौन शोषण और बलात्कार हुए हैं और उनमें एक हजार छह सौ चौवालीस, एक हजार छह सौ चौवालीस हमारी नाबालिग बेटियाँ शामिल हैं। राजस्थान की भाजपा की डबल इंजन की सरकार के तहत आज हर रोज बारह, हर रोज बारह नाबालिग बेटियों के साथ दुष्कर्म कर्म और बलात्कार हो रहे हैं और चौरासी हमारी बहनें हर रोज राजस्थान की धरती पर आपकी, जहाँ पर डबल इंजन की सरकार खोखले नारे के तहत शिकार हो रही हैं। मध्य प्रदेश के सिद्धि से खबर आई है। मध्य प्रदेश के सिद्धि से, मात्र सिद्धि में पच्चीस से ज्यादा, पच्चीस से ज्यादा आदिवासी महिलाओं, युवतियों के साथ, छात्रों के साथ दुष्कर्म हुआ है। आदिवासी बेटियाँ पच्चीस, छात्र भी हैं। प्रधानमंत्री जी आपकी चुप्पी अपराधियों का समर्थन कर रही है, उनकी हिम्मत बढ़ा रही है। हम कह रहे हैं अपनी चुप्पी तोड़िए, आपकी चुप्पी स्वीकार्यता बन रही है इस सारे अपराध की, और बेटियों की जो न्याय की उम्मीद इस तरह से लगातार टूटती जा रही है। मणिपुर का मामला इस पूरे चुनाव में हावी रहा कि किस तरीके से मणिपुर के अंदर थाने से पुलिस सुरक्षा से आदिवासी बेटियों को घसीट कर, लाकर, नग्न करके सामूहिक बलात्कार हुए। लेकिन प्रधानमंत्री जी पूरे सात चरण के चुनाव तक एक बार भी आप मणिपुर जाने की हिम्मत नहीं दिखा पाए और पूरे चुनाव में आपने एक बार भी मणिपुर में अब ये नहीं कहा बेटियों को कि न्याय मिलेगा। आज दुर्भाग्य है, दुख और चिंता है कि देश के प्रधानमंत्री हमारी बेटियों को इस पूरे दस साल के कार्यकाल में न्याय दिलाने में पूरी तरह से फेल साबित हुए हैं। मैं इस बात को दोबारा दोहरा रही हूं, इसके पीछे सबसे बड़ा कारण यही रहा है कि जितने भी बेटियों के अपराधी हैं वो या तो सत्ता में भागीदारी है और या उनको सत्ता का भरपूर समर्थन मिलता आया है। यही कारण है कि बेटियों के खिलाफ अपराध और अपराधियों की हिम्मत बढ़ी है और न्याय से कोसों दूर हुई हैं बेटियां। पर समय ज्यादा अब नहीं है, 4 जून को परिणाम आने वाले हैं। मुझे इस बात का पूरा भरोसा, इस आधी आबादी ने पूरी तरीके से अपने खिलाफ हो रहे शोषण, अपराध और अन्याय के खिलाफ कांग्रेस और इंडिया अलायंस को अपना भरपूर समर्थन और अपना कीमती वोट दिया है। और हम विश्वास दिलाते हैं कि 4 जून की सरकार बनते ही इस आधी आबादी को न्याय दिलाने का काम राष्ट्रीय महिला आयोग में बड़े बदलाव से हम शुरू करेंगे, ताकि राष्ट्रीय महिला आयोग सिर्फ भाजपा को जहां पर फायदा है वहां पर बोलने का काम ना करते हुए बेटियों की आवाज बनकर बोले। और देश में एक ऐसी महिला बाल विकास मंत्री का इंतजार भी है जो 4 जून को खत्म हो जाएगा, वो इंतजार कि ऐसी महिला बाल विकास मंत्री जो सिर्फ विपक्ष को या विपक्ष के एक नेता को ही जो है वो टारगेट करने की बजाय अपने काम, अपनी जिम्मेदारियों को समझते हुए इस आधी आबादी को न्याय दिलाने की बात करेगी। तो मैं आधी आबादी को फिर कहूंगी, इंतजार आपका खत्म हो गया है। कर्नाटक की सरकार की एसआईटी को भी हम धन्यवाद करते हैं कि उन्होंने बिल्कुल एक महीने बिना समय गवाए सक्रियता के साथ काम किया और गिरफ्त में है Prajwal Revanna, एक मास रेपिस्ट। लेकिन दुख और चिंता के साथ अपनी बात को समाप्त करती हूं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, आपसे कतई भी देश की इस आधी आबादी को उम्मीद नहीं थी, खासतौर से उन हजारों लाखों पीड़ित बेटियों को जो आज भी न्याय के लिए कहीं ना कहीं अदालतों की चक्कर काट रही हैं। आपके ही अपराधी सांसद, विधायक, फिर दोबारा आज सातवें चरण का अंतिम मतदान चल रहा है। मोदी के परिवार का पोस्टर फिर जारी करती हूं, फिर नाम दोहराऊंगी, बृजभूषण शरण, साक्षी मलिक का दोषी, एफआईआर हुई, चार्जशीट हुआ, गिरफ्तार नहीं है, अपने बेटे के लिए वोट मांग रहे हैं। संदीप सिंह हरियाणा का मंत्री, गंभीर यौन उत्पीड़न के आरोपों में आज भी मंत्री है और हरियाणा में खूब प्रचार और प्रसार कर रहे थे, कार्रवाई नहीं होती है। ये सारे Prajwal Revanna के साथ तो प्रधानमंत्री जी आपकी खुद की तस्वीरें हैं, जिसे एक महीने तक बचाने का काम, देश से भागने में, उसका पासपोर्ट जब्त ना करने में, उसे एक महीने तक जर्मनी में सुरक्षित रखने का काम प्रधानमंत्री जी कोई और नहीं कर सकता। ये आप और आपकी सरकार ने किया और उसके पीछे मात्र एक कारण था कि Prajwal Revanna सातवें चरण के चुनाव तक वहीं रहे। अगर वो यहाँ आता, कार्रवाई होती, मीडिया की सुर्खियां बनती और शायद कोई पत्रकार साथी आपको कहीं पकड़कर आपसे Prajwal Revanna पर सवाल कर बैठता। इसलिए आपने एक महीने तक मदद की कि Prajwal Revanna सुरक्षित तरीके से जर्मनी में रहे और हर सबूत को मिटाने का, चाहे उसके मोबाइल से, फोन है, चाहे कहीं पे भी कुछ भी सबूत थे, डराने धमकाने का काम वो एक महीने तक होता रहा, जिसको समय रहते पूरी उम्मीद है एसआईटी उसका खुलासा जरूर करेगी। और ये एक मामला होगा जो देश के सामने उदाहरण बनकर इसलिए भी आना जरूरी है क्योंकि यहाँ पर एक ऐसे शख्स के ऊपर गंभीर आरोप हैं जो सांसद है, जो सांसद है, जिसे एक नहीं दो दो प्रधानमंत्री, एक पूर्व प्रधानमंत्री, वर्तमान प्रधानमंत्री का समर्थन प्राप्त है। धन, बल, सत्ता का पूरा संरक्षण और ऐसे शख्स को सजा मिलना हमारी लाखों करोड़ों बेटियों में न्याय की उम्मीद को वापस जिंदा करेगा, ये हम विश्वास एक बार फिर से जताते हैं। क्योंकि महिला सुरक्षा मुद्दा, पांच न्याय पर हमने ये चुनाव बहुत मजबूती के साथ लड़ा है। उस पांच न्याय में नारी न्याय की बात भी श्री राहुल गांधी जी, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे साहब, प्रियंका गांधी जी और हम सब नारी न्याय के मुद्दे पर रहे। उसमें नारी के आर्थिक सशक्तिकरण, उनके राजनीतिक भागीदारी और महिला सुरक्षा के मुद्दों पर हमने इस लड़ाई को लड़ा है और मुझे विश्वास है हम इस लड़ाई को, न्याय की इस लड़ाई को जीतने जा रहे हैं।